हेलो स्टूडेंट्स, तो अब हम करेंगे Question Number-5. तो Question Number-5 क्या कहता है, tell whether the statements is true और फॉल्स। यहाँ पे ये हमारे चार स्टेटमेंट दे रखे हैं और हमसे पूछ रहा है कि क्या ये ट्रू है या फिर फॉल्स हैं। तो पहला वाला क्या कहता है, the mode is the always one of the numbers in our data. यानी जो डेटा दे रखा होगा मॉड जो है क्या उन्हीं नंबर में से कोई नंबर होगा या फिर उससे बाहर होगा। अब यहाँ पे जैसे एग्जाम्पल के लिए सॉल्यूशन डाल लेते हैं। एग्जाम्पल के लिए हम ले लेते हैं 1 2 3 4 4 5। मॉड क्या होता है, मोस्ट रिपीटिंग वैल्यू। तो मोस्ट रिपीटिंग वैल्यू क्या है यहाँ पे, 4 है, ये दो बार रिपीट हो रही है। तो यहाँ पे जो मॉड आएगा वो 4 आया और 4 हमारा क्या है, इसी डेटा में से एक नंबर है 4, है ना। तो इसका मतलब ये स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा। सेकेंड वाला statement, the mean is one of the numbers in a data. यहाँ पे पूछ रहा है कि मीन जो है वो क्या जो है डेटा दे रखा है उसी में से कोई नंबर है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसके लिए एक एग्जांपल ले लेते हैं। यहाँ पे हमने जो डेटा लिया वो ले लिया 2 3, दो नंबर ले लिए। अब अगर हम इसका मीन फाइंड आउट करें तो क्या आएगा, mean is equals to 2 plus 3 upon 2, यानी इन जो ऑब्जर्वेशन होता है उसको ऐड करते हैं और नीचे जितने नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन है, ठीक है। तो यहाँ पे दो ही ऑब्जर्वेशन है तो इसलिए हमने 2 से डिवाइड कर दिया। तो ये आएगा 5 अपॉन 2, 5 को 2 से डिवाइड करेंगे तो ये क्या हो जाएगा 2.5, यानी 2.5। अब यहाँ पे जो मीन आया है वो आया है 2.5 और जो डेटा दे रखा है वो 2 और 3 दे रखा है। तो इसका मतलब मीन जो है वो इनमें से तो है नहीं, तो इसका मतलब ये वाला जो स्टेटमेंट है ये क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। मीन जो है वो डेटा में से नंबर भी हो सकता है और इसके अलावा भी हो सकता है, लेकिन मॉड जो है वो हमेशा डेटा में से ही नंबर होगा। थर्ड स्टेटमेंट क्या दे रखा है, the median is always one of the numbers in a data. यानी जो डेटा दे रखा है उसी में से मीडियन होगा। अब मीडियन क्या होता है, मीडियन होता है जो मिड टर्म हो, यानी बीच वाला। पहले हम डेटा को असेंडिंग ऑर्डर में लिखते हैं फिर उसका मिड टर्म देखते हैं। तो अब यहाँ पे देखो, जैसे ये हमने इसी एग्जांपल को अगर हम ले लेते हैं थर्ड के लिए भी 1 2 3 4 4 5, तो यहाँ पे अगर हम मीडियन देखेंगे तो मीडियन क्या आएगा, बीच वाला टर्म, यानी कि 2 2, यहाँ पे तो 6 टर्म दे रखे हैं, हम एक चीज़ को गायब कर देते हैं, इस 5 को गायब कर देते हैं, क्योंकि क्लास 6 में जो कोर्स में है ना वो सिर्फ ऑड नंबर्स का जो है मीडियन फाइंड आउट करने को देता है।
तो इसलिए हमने फाइव टर्म ले लिया। अब यहाँ पे मीडियन क्या होगा, थ्री, ठीक है। तो मीडियन जो है वो थ्री आया, और ये थ्री कहाँ से, इसी डेटा में से है। तो मीडियन जो है वो हमेशा डेटा में से ही नंबर होगा, तो इसका मतलब ये वाला स्टेटमेंट जो है वो ट्रू हो जाएगा। तो यहाँ पे लिखेंगे ट्रू, ठीक है। अब आते हैं हम नेक्स्ट यानी लास्ट पार्ट पे। तो ये क्या दे रखा है, द डेटा, ये हमारा डेटा दे रखा है हैज मीन नाइन। तो यहाँ पे पूछ रहा है कि क्या ये जो डेटा दे रखा है इसका मीन नाइन है, तो कैसे फाइंड आउट करेंगे। तो यहाँ पे पहले हम इसका मीन फाइंड आउट करेंगे, और जो मीन आएगा अगर वो नाइन आएगा तो ये स्टेटमेंट ट्रू है, और अगर वो नाइन नहीं आएगा तो स्टेटमेंट फॉल्स हो जाएगा। तो मीन कैसे फाइंड आउट करते हैं, सम ऑफ ऑब्जर्वेशन, यानी जो ऑब्जर्वेशन दे रखा है उसका सम करेंगे। नीचे लिखते हैं नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन। तो यहाँ पे जो दे रखा है इसको पहले ऐड कर लेते हैं, six plus four plus three plus eight plus nine plus twelve plus thirteen plus nine upon कितना दे रखा है, one two three four five six seven eight. तो इसको हम एट से डिवाइड कर देंगे। तो सबसे पहले ऊपर वालों को ऐड कर लेते हैं, ये सारे वंस प्लेस पर दे रखे हैं। सिक्स में फोर ऐड करेंगे टेन, टेन में थ्री थर्टीन, थर्टीन में एट ऐड करेंगे ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन में नाइन ऐड करेंगे थर्टी, थर्टी में टू ऐड करेंगे थर्टी टू, थर्टी टू में थ्री ऐड करेंगे थर्टी फाइव, थर्टी फाइव में नाइन ऐड करेंगे फोर्टी फोर, फोर्टी फोर का फोर लिखेंगे। अब यहाँ पे टेंस प्लेस पर क्या दे रखा है, ये फोर्टी फोर का हमने फोर लिखा, फोर में वन ऐड करेंगे फाइव, फाइव में वन ऐड करेंगे सिक्स, तो यह आएगा सिक्सटी फोर अपॉन एट। एट का टेबल पढ़ते हैं, एट एट ज़ा सिक्सटी फोर। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो मीन जो है वो आया है एट, और जबकि हमसे पूछ रहा है कि क्या नाइन जो है वो इसका मीन होगा, तो यहाँ पे जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, फॉल्स, क्योंकि इसका जो मीन आया है वो एट आया है, जबकि हमसे पूछ रहा था नाइन, तो ये स्टेटमेंट फॉल्स है। लास्ट पार्ट था, क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।